Amazing ନମସ୍ତେ ଫାଉଣ୍ଡେସନ ପକ୍ଷରୁ North East on wheel କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଯାଉଛି, ଯେଉଁଥିରେ ପଚସ୍ତରୀ ଜଣ ବାଇକର୍ସ ପାଖାପାଖି ଏକ ଲକ୍ଷ କୋଡ଼ିଏ ହଜାର କିଲୋମିଟର ରାସ୍ତା ଅତିକ୍ରମ କରିବେ। ତେବେ କ'ଣ ରହିଛି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ, କେଉଁ ଦିନ ଏସବୁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭ ହେବ, ଏ ନେଇ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମ ସହିତ ଅତୁଲଜୀ ଅଛନ୍ତି, ଯିଏକି ପୁରା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି। ସାର୍, ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ स्वागत करता हूँ।
Namaste.
क्या बोलेंगे ये कार्यक्रम के बारे में? पहले जानना चाहेंगे कार्यक्रम क्या है, कितने दिन से स्टार्ट हो रहा है और ये कार्यक्रम करने के लिए उद्देश्य क्या है आपका?
Amazing Namaste फाउंडेशन के माध्यम से आज़ादी का अमृत महोत्सव ये जो अब देश भर में चल रहा है, उस निमित्त से हमने देश भर से 75 बाइकर्स को नॉर्थ ईस्ट आने का निमंत्रण दिया है। Amazing Namaste foundation North East on wheels dot I N इस नाम से वेबसाइट पर आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। पूरे देश भर से 75 बाइकर 7 अप्रैल को गुवाहाटी में इकट्ठा होंगे और 8 तारीख को गुवाहाटी से फ्लैग ऑफ होगा और 16 तारीख को ये सारे बाइकर्स पूरे नॉर्थ ईस्ट के 8 प्रदेशों में घूमते हुए अलग-अलग ग्रुप्स में, 7 ग्रुप्स में ये अलग-अलग प्रदेशों में जाएंगे और 16 तारीख को जो है वापस गुवाहाटी आएंगे। इसका उद्देश्य यह है कि अपने देश का जो एक अत्यंत सुंदर और एक बहुत ही, जिसको कहा जाए कि भाई जिसमें बहुत साधन संपन्नता है, बहुत पोटेंशियल है, ऐसा जो क्षेत्र है उत्तर पूर्व, जिसको हम नॉर्थ ईस्ट के नाम से जानते हैं, ये 8 प्रदेशों में जो अपार संभावना है और वहाँ के लोगों का जो अपना रहन सहन, चलन, संस्कृति, वहाँ के हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट, वहाँ के लोगों के जो खान पान, ये जो एक बहुत ही बड़ा मेरे ख्याल से विषय है जो देश के अन्य प्रदेशों में इसके बारे में कम जानकारी है, तो उसको लोगों के सामने लाने के लिए ये प्रयास है। देश भर से अलग-अलग प्रोफेशन में काम करने वाले 75 बाइकर आएंगे, वहाँ के स्थानीय युवकों के साथ, वहाँ के अन्य जो वहाँ की जनजाति है वो जनजाति के लोगों के साथ इनका इंटरेक्शन होगा, इनके साथ उनका संवाद होगा और उसके माध्यम से जो वहाँ पर सारे विषय अभी चल रहे हैं, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट हो रहा है, कई सारे आईटी के रिलेटेड वहाँ पर इनिशिएटिव हो रहे हैं। वहाँ पर अगर आपको जानकारी हो दूँ तो देश के जितने भी रजिस्टर्ड हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट के जितने भी कारीगर है रजिस्टर्ड, उसमें से 50% से ज़्यादा कारीगर जो है वो नॉर्थ ईस्ट में बसे हुए हैं। और जो देख रहे हैं आप शाल, ये नागा शाल है, ऐसे कई सारे आपने हैंडलूम की चीज़ें देखी होंगी कि जो बहुत ही सुंदर है। अब इसको देश और दुनिया के सामने लाना, वहाँ के जो उनकी अपनी अलग-अलग जो नृत्य प्रकार है या उनके वहाँ के जो फेस्टिवल्स हैं उसको समाज के सामने लाना। और माननीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले 15 अगस्त को लाल किले के भाषण से कहा था कि देखो अपना देश, जो अपना डोमेस्टिक टूरिज़्म है, देश के अंतर्गत जो एक टूरिज़्म का विषय है उसको बढ़ावा देने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो कहा है कि कम से कम 5 स्थानों पर देश के हर परिवार को अगले 5 साल में जाना चाहिए, तो उनको हम दिखा रहे हैं कि भाई देखिए, आइए नॉर्थ ईस्ट में देखिए।
ऐसे तो कई सारी प्रदेश में कई सारी प्लेसेस है जो अपरिचित है अभी तक, और जैसे कि हम एक टर्म नया आया इस साल अनसंग हीरो, ऐसे कई सारी प्रदेश में कई सारी प्लेसेस ऐसे हैं जो कि लोग इंफॉर्मेशन बहुत कम है, लेकिन आप खास करके नॉर्थ ईस्ट को क्यों चुने?
हम नॉर्थ ईस्ट को इसीलिए चुनते हैं क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के बारे में इस प्रकार की जानकारी जो है अपने देश में कम है, इसलिए इस जानकारी के अभाव को दूर करने के लिए हमने नॉर्थ ईस्ट चुना है।
हम्म, हम्म, हम्म। बहुत सारी बहुत सारे मिसअंडरस्टैंडिंग भी है लोगों में नॉर्थ ईस्ट को लेकर।
हाँ, वो मैं जो कह रहा हूँ वो मिसअंडरस्टैंडिंग इसलिए है क्योंकि जानकारी नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
दो कारण होते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग की, एक तो आपको जानकारी नहीं होती है और दूसरी कारण होता है कि आप उस चीज़ों को ठीक से समझते नहीं हैं। तो इसलिए उसको हम दूर करने के लिए नॉर्थ ईस्ट पर फोकस कर रहे हैं। ये क्षेत्र भी ऐसा है कि जिसमें आप पाएंगे कि लगभग एक से ज़्यादा जनजाति और फिर उनकी सब ट्राइब, उप जनजाति ऐसे वहाँ वास्तव्य करते हैं। उनका एक अपना, जिसको कहे कि भाई बहुत ही बड़ा वाइब्रेंट एक व्यवस्था है, समाज व्यवस्था हो या फिर उनका और सारा जो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स हो, ये मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं देश के सभी लोगों के सामने आना चाहिए। और उसके माध्यम से हम अगर नॉर्थ ईस्ट के प्रति लोगों के मन में अगर सही धारणा बना सके तो उस दृष्टि से ये प्रयास है। नॉर्थ ईस्ट में अब भारत सरकार की तरफ से भी कई सारी परियोजनाएं चल रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है जिससे कि हम वहाँ पहुँच सकते हैं आसानी से।
बजट भी एलोकेट हो गया है।
उड़ान के अंतर्गत वहाँ कई सारे छोटे-छोटे एयरपोर्ट और कनेक्टिविटी बढ़ रही है, जैसे परशुराम कुंड जो अरुणाचल प्रदेश में है, तेजू के पास, वहाँ से अब उड़ान के अंतर्गत आप कनेक्ट कर सकते हैं। चाहे फिर इंटरनल नॉर्थ ईस्ट की कनेक्टिविटी हो, आज आप आसानी से शिलोंग से आइजोल जा सकते हैं, आप आज आसानी से कहीं भी नॉर्थ ईस्ट में घूम सकते हैं। 3 दिन पहले की खुशखबरी है कि मणिपुर में गुड्स ट्रेन रेलवे जो है जिरीबाम से आगे रानी गाइडिनलियू स्टेशन तक पहुंच चुकी है और कुछ महीनों में वो इम्फाल तक पहुंच जाएगी।
ये जो ये जो ये जो अतुल जी आपका कार्यक्रम है आठ से शायद सोलह सत्रह तक चलेगा, तो ये कार्यक्रम कहाँ से शुरू होगा, कैसे कार्यक्रम होगा, आ, कितने ग्रुप्स होंगे इसमें और ख़ास करके जो इसमें जोड़ेंगे वो कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे इसमें?
विस्टाडोम। ये कार्यक्रम शुरू होगा सात तारीख, सात अप्रैल को, जैसे मैंने कहा कि वो गुवाहाटी में आएंगे सारे बाइकर्स, जो पचहत्तर बाइकर देश भर से इसमें सिलेक्ट होंगे और पूरा प्रदेश घूमते हुए सोलह तारीख को फिर से ये गुवाहाटी लौटेंगे। ये समय हमने इसलिए चुना है क्योंकि इस दरमियान असम में बिहू उत्सव होता है, ये भी एक बहुत बड़ा उत्सव का समय होता है और बाकी भी सारे छोटे छोटे एरियाज़ में उत्सव होते हैं, तो इसीलिए हमने ये आठ से सोलह अप्रैल तक का समय चुना है। इसमें north W W W dot north east on wheels इस वेबसाइट पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन होने के पश्चात पचहत्तर बाइकर के सात ग्रुप बनेंगे।
कैसे सिलेक्ट करेंगे सेवेंटी फाइव, क्योंकि रजिस्ट्रेशन में तो बहुत सारे आ जाएंगे।
इसमें तो हमने रजिस्ट्रेशन के लिए बहुत ही सिंपल क्राइटेरिया रखा है कि आपका ड्राइविंग लाइसेंस जो है, मोटरसाइकिल ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो एक जनवरी 2018 से पहले का होना चाहिए। बस इतना ही सिंपल हमने इसमें क्राइटेरिया रखा है। और किसी भी आयु के लोग, महिला पुरुष, कोई भी इस एक्सपीडिशन में, इस बाइक एक्सपीडिशन में हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं।
महिलाओं के लिए कुछ खास है, मतलब फिफ्टी परसेंट या कुछ ऐसे रखेंगे क्या?
हम इस विषय को ज़्यादा आगे नहीं प्रमोट करेंगे क्योंकि हम जिस क्षेत्र में जा रहे हैं नॉर्थ ईस्ट में, वहाँ अगर आप जाएंगे तो वुमेन एम्पावरमेंट सबसे ज़्यादा है इस देश में।
हाँ हाँ हाँ।
वहाँ कई सारे ऐसे ट्राइब्स है जो हम जिसको कहते हैं कि मातृसत्ता परंपरा पर काम करने वाले लोग हैं, तो इसीलिए अगर हम ऐसे कोई अलग से महिलाओं के लिए अगर विशेष करेंगे तो वो ठीक नहीं होगा।
हम्म, हम्म। ये जो बाइकर्स आएंगे सिर्फ नौ, जैसे कि आपका नॉर्थ ईस्ट में कार्यक्रम हो रहा है, ये सिर्फ नॉर्थ ईस्ट में बाइकर्स आएंगे या पूरे देश में आएंगे?
नहीं आएंगे तो पूरे देश भर से, लेकिन घूमेंगे तो सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के आठ प्रदेशों में।
हम्म, हम्म। नॉर्थ ईस्ट में, आठ प्रदेश में। क्या वो लगभग दो महीना है, उसको लेकर अभी कैसे प्रिपरेशन चला रहे हैं आप?
प्रिपरेशन तो इसका शुरू हो चुका है। तेरह जनवरी को दिल्ली में केंद्रीय संस्कृति राज्य मंत्री श्रीमती मीनाक्षी लेखी जी ने इसका एक दृष्टि से लॉन्च किया है और इसका रजिस्ट्रेशन अब शुरू हो चुका है। गुवाहाटी में जहाँ पर इसका फ्लैग ऑफ और समापन समारोह होना है वो स्थान तय हो चुके हैं, जहाँ पर ये सारे बाइकर्स अपने रास्ते पर कौन से कौन से स्थान पर रुकेंगे। ऐसे स्थान जो कि होम स्टे है या कोई रिसोर्ट है, जो वहाँ के यंग एंटरप्रेन्योर जो है, जो उद्यमी है, स्टार्टअप जिसकी बात भी अपने देश में बहुत चली है, ऐसे स्टार्टअप्स के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, फैसिलिटीज़ है।
कुछ कैंपेन चलाएंगे क्या वहाँ पे जो बाइकर्स जाएंगे, कुछ कैंपेन करेंगे या?
बिल्कुल, ये जो बाइकर जाएंगे ये तीन विशेष कैंपेन को चलाएंगे। एक तो देखो अपना देश, जिसका मैंने जिक्र किया, दूसरा आज़ादी का अमृत महोत्सव और तीसरा सड़क सुरक्षा, रोड सेफ्टी, क्योंकि जिस प्रकार से वहाँ अब इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है और सारी सुविधाएं वहाँ बन रही है, उसके चलते सड़क सुरक्षा ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण विषय वहाँ पर है। तो हमारे बाइकर्स इन सारे विषयों पर वहाँ पर जो है जन जागृति का प्रयास करेंगे।
Thank you Atul ji, बहुत बढ़िया कार्यक्रम कर रहे हैं, ऑल द बेस्ट। ଆପଣ ଶୁଣୁଥିଲେ ଅତୁଲ ଜି କହୁଥିଲେ ଯେ ପୁରା ଦେଶ ସବୁ ରାଜ୍ୟରୁ ବାଇକର୍ସ ମାନେ ଆସିବେ ଏବଂ ପଚସ୍ତରୀ ଜଣ ବାଇକର୍ସ ରହିବେ, ତାଙ୍କର ସାତଟି ଗ୍ରୁପ୍ ମଧ୍ୟ ରହିବ ଏବଂ ପ୍ରତି ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଦଶ ଜଣ ଏଗାର ଜଣ ଲେଖାଏଁ ରହିବେ ଏବଂ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କ୍ୟାମ୍ପେନ୍ ମଧ୍ୟ ତା ଭିତରେ କରାଯିବ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ଯେଉଁ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟ୍ରାଇବାଲ ଜାତି ରହିଛି, ଜନଜାତି ରହିଛି, ସେମାନଙ୍କ ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଆସିବେ। ତେଣୁ ଗୋଟେ ଭଲ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି ଦେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ୟା ସହିତ ଯେଉଁ ଆଜାଦି କା ଅମୃତ ମହୋତ୍ସବ ଯେଉଁ କଥା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମଧ୍ୟ ପୂର୍ବରୁ କହିଛନ୍ତି, ଦେଖ ଆପନା ଦେଶ, ଏଭଳି କ୍ୟାମ୍ପେନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ସେ ସେଠି ଚଲାଇବେ। ତେବେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ପାଇଁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଆମେ ମଧ୍ୟ ଅପିଲ କରିବୁ ସମସ୍ତେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ କରନ୍ତୁ, ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ବାଇକର୍ସ ଏଥିରେ ସାମିଲ ହୁଅନ୍ତୁ। ନୂଆଦିଲ୍ଲୀ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ଆଦିତ୍ୟଙ୍କ ସହିତ ଗଗନ, Argus News।